खंडवा को स्वच्छता में नंबर वन बनाने के लिए अब इंदौर नगनिगम मदद के लिए आगयाया है नर्मदा जैंती के आउसर पर खंडवा पहुचे इंदौर के महापौर पुश्यमित्र भारगव ने कहा कि हम खंडवा के साथ M.O.U कर अंदौर मॉडल के स्टड़ी कराएंगे देखिए ये खास रिपोर्ट गौर तरब है कि अंदौर ने लगातार छटे वर्ष भारत के सबसे स्वच्छ शहर का खिताब जीता है केंद्र सरकार के स्वच्छता सर्वेक्षन में इंदौर ने ये स्थान देश की एक लाग से अधिकाबादी वाले शहरों की शेणी में पाया है नर्मदा जैन्ती के कारिक्र में शामिल होने खंडवा अए पुश्यमत्र भार्गफ का स्वागत खंडवा सांसत ग्यानेश्वर पाटिल खंडवा विधायक देवेद्र वर्मा और खंडवा की महापौर अमरिता अमर्यादव ने किया इंदौर के महापौर हमारे खंडवा पढ़ा रहे थी उनका बहुत-बहुत स्वागत उन्होंने एक अच्छा हमारे लिए सहीयोग की बात कही है कि हम स्वच्छता में शहर को और कैसे अच्छा बना सकते हैं इंदौर की तरस्ष्ट पर तो M.O.U. के माध्यम से हम उनके सा मारी से है मैंने यहां के महापौर जो की बहुत ततपरता से खंडवा को स्वच्छता में नंबर वन बनाने में सभी प्रयास कर रहे हैं उनको यह अपनी और से आसवाशन दिया है कि इंदौर मॉडल स्टडी करने के लिए उसको समझने के लिए जब भी वो टीम भेजेंग हम उसके साथ MOU करकर खंडवा में भी उन सुझाओं को उन काम करने के लिए ततपर रहेंगे और स्वच्छता का एक ही तरीका है जन भागीदारी जन समवाद नई मान्य प्रधान मंत्री जी नहीं कहा है कि इंदौर एक दौर है और शिवराद सिंग जी चोहान जो हमारे य दौर के सपनों का शहर है इंदौर अब ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे है तो उसका कारण यह की है कि जन भागीदारी और जन प्रतिनी दियों की मेहनत इंदौर के महा पौर पुश्यमत्र भारगव शनिवार को नर्मदा जैनती के आउसर पर खंडवा के नार्मदी अब्र हमन समाज के कारिक्रम में शामिल होने आये थे ब्यूरो रिपोर्ट अमपी न्यूज